नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे channel The Indian Update में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ एक Bollywood movie Article 370। वैसे मैंने ऑलरेडी Article 370 के टॉपिक पे दो वीडियोस बनाए हैं, पर आज के इस वीडियो में मैं मेनली एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरह से Article 370 को हटाया गया था। मतलब इस मूवी में Article 370 के abrogation को एक्सप्लेन किया गया है, इसलिए मैं इस फिल्म को आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आप पूरी कहानी यहाँ पे समझ पाए। मैंने इसकी हिस्ट्री पे ऑलरेडी कई सारे वीडियोस बनाए हैं, पर आज मैं इस मूवी की कहानी एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप Article 370 के abrogation को भी अच्छे से समझ पाए। तो ठीक है दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस फिल्म की कहानी शुरू होती है Kashmir में posted IB officer Zooni Haksar से। यहाँ पे जूनी को पता चलता है कि बुरहान वानी, जो कि ना Kashmir का एक बहुत ही खतरनाक आतंकवादी है, उसकी एक गर्लफ्रेंड है और जब वो उस गर्लफ्रेंड से बात करती है तब उसे पता चलता है कि बुरहान वानी यहाँ पे Kashmir में एग्जैक्टली कहाँ पे मौजूद है। अब जूनी अपने इस इन्फॉर्मेशन के बारे में अपने सीनियर खावर अली को बताती है, पर खावर अली यहाँ पे जूनी को सीधा मना कर देते हैं ये कह कि, कि अगर उन्होंने बुरहान वानी को यहाँ पे हाथ लगाया तो Kashmir में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। खावर अली बिल्कुल नहीं चाहता था कि जूनी यहाँ किसी भी तरह बुरहान वानी को किसी तरह का नुकसान पहुंचाए। जूनी उसे बहुत समझाने की कोशिश करती है कि इंटेल पक्की है और बुरहान वानी को यहाँ हमेशा के लिए खत्म कर दिया जा सकता है, पर यहाँ खावर अली नहीं मानता। अब जूनी इतनी जल्दी हार मानने वाली थी नहीं, तो वो यहाँ पे अपने एक दोस्त यश चौहान, जो सीआरपीएफ में ऑफिसर है, उसे ये सारी चीजें बताती है। तो यश चौहान यहाँ पे अपनी सीआरपीएफ की टुकड़ी लेता है, अपने साथ जूनी को लेता है और जहाँ पे बुरहान वानी मौजूद था वहां पहुंच जाता है। वो लोग यहाँ पे रात का इंतजार करते हैं, उनको पता था कि औरतें और बच्चे भी यहाँ पे होंगे, वो यहाँ पे इंतजार करते हैं और सही मौका देख के वो यहाँ बुरहान वानी पे अटैक करते हैं और आखिरकार वो यहाँ पे सक्सेसफुली बुरहान वानी को एलिमिनेट भी करते थे। और ये बिल्कुल एक सच्ची कहानी भी थी। अब जब जूनी इन सभी चीजों की रिपोर्ट अपने सीनियर खावर अली को देती है तो खावर अली यहाँ पे जूनी पर काफी गुस्सा होते हैं और वो कहते हैं कि बुरहान वानी यहाँ पे Kashmir का एक बहुत ही पॉपुलर लीडर है, वो भले ही टेररिस्ट है पर यहाँ पे Kashmir के लोग उसे भगवान की तरह पूजते हैं और वो यहाँ पे चुप नहीं रहने वाले। और जैसा उसने सोचा था वैसा ही हुआ। यहाँ पे हिजबुल मुजाहिदीन ने अपने एक प्रोपेगेंडा स्पेशलिस्ट याकूब शेख को भेजा, जिसने यहाँ पे बुरहान वानी के बड़े भाई खालिद मुजफ्फर वानी का इस्तेमाल किया, उसे एक नया चेहरा बनाया यहाँ पे हिजबुल के लिए और Kashmir के लोगों में और ज्यादा आक्रोश भरने लगा, यहाँ पे पथराव करवाने लगा, यहाँ पे Kashmir में दंगे भड़काने लगा, यहाँ पे Kashmir के लोगों को यहाँ पे बुरहान वानी को एज अ सिंपैथी यूज करके यहाँ पे Kashmir के लोगों को यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट के खिलाफ भड़काने लगा। अब यहाँ पे जूनी ने भी आईबी ऑफिसर्स के ऑर्डर के खिलाफ जाके बुरहान वानी को मारा था, इसलिए उनका ट्रांसफर यहाँ दिल्ली कर दिया जाता है और उनको Kashmir से निकाल देते हैं वो लोग। इसके बाद दोस्तों इस कहानी में एक और नए कैरेक्टर की एंट्री होती है, राजेश्वरी स्वामीनाथन, जो यहाँ पे पीएमओ की सचिव है। वो Kashmir और उसके सभी मसलों के बारे में अच्छे से जानती है, पर हाल फिलहाल में सरकार सिर्फ ये चाहती है कि Kashmir में शांति बने रहे और जिस वजह से वो यहाँ पे Kashmir के मुख्यमंत्री और पूर्व मुख्यमंत्री को बैठक के लिए बुलाते हैं। अब यहाँ इन दोनों की मीटिंग प्रधानमंत्री से होती है और प्रधानमंत्री इनको समझाते हैं कि Kashmir में किसी भी तरह शांति लानी होगी और वो लोग भी यहाँ पे प्रधानमंत्री को दिखाने के लिए एग्री कर जाते हैं उनकी बातों से और कहते हैं कि वो Kashmir में शांति लाने की कोशिश जरूर करेंगे। अब यहाँ लौटने से पहले पूर्व मुख्यमंत्री सलाउद्दीन जलाल जूनी से मिलते हैं और उसे यहाँ पे एक जले पे नमक की तरह बताते हैं कि किस तरह उसके पिताजी बैंक पे काम करते थे और यहाँ पे बैंक पे फ्रॉड की वजह से उन्हें यहाँ पे सुसाइड करनी पड़ी थी। ये जूनी को बहुत ज्यादा हर्ट होता है। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ राजेश्वरी स्वामीनाथन जूनी को एक मीटिंग के लिए बुलाती है और उन्हें ऑफ़र देती है कि मैं अगर आपको Kashmir में वापस भेज दूँ तो आप क्या कर सकती है। तो जूनी ने कहा कि यार Kashmir में कुछ भी नहीं किया जा सकता क्योंकि जब तक ये Article 370 है, Kashmir मानो किसी दूसरे देश की तरह बन जाता है। ऐसा लगता है हम यहाँ दूसरे देश में काम कर रहे हैं। तो Article 370 के रहते यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते। तो यहाँ राजेश्वरी उन्हें समझाती है कि मैं आपको यहाँ एनआईए की तरफ़ से भेजती हूँ, आप अपनी स्पेशल टीम बनाइए और अपनी स्पेशल टीम की मदद से आप यहाँ पे आईबी से भी बढ़ के होगी, आईबी से भी ज़्यादा पावर आपके पास होगी, आईबी से आपका यहाँ पे कोई लेना देना नहीं होगा, आप अपनी तरीके से फ्रीली काम कर सकती है। तो आप Kashmir में जाइए और वहाँ पे हालात सुधारने की कोशिश कीजिए, हमें पता है आपने वो काबिलियत है। तो यहाँ पे जूनी अपनी टीम के साथ निकल जाती है Kashmir की और उनके पास यहाँ पे पूरी तरह से फ्री हैंड था, उन्हें यहाँ पे Kashmir में शांति कायम करनी थी और इतना पावर था कि वो Kashmir में जो चाहे कर सकती थी। तो वो यहाँ सीधा निकल जाती है Kashmir की ओर और उनका सबसे पहला यहाँ पे मोटो ये था कि उन्हें किसी भी तरह ये पता करना है कि यहाँ आतंकवादियों को फंडिंग आखिर मिलती कहाँ से है। अब जूनी को ये पता भी चल जाता है कि इनकी फंडिंग यहाँ आईएसआई का एक एजेंट है अब्दाली, वही मैनेज करता है और आईएसआई यहाँ पे Kashmir में आतंकवादियों को फंडिंग देती है और जो यहाँ पाकिस्तान से अखरोट आते हैं उन्हें यहाँ पे बेच के यहाँ टेररिस्ट को फंडिंग मिलती है, वरना पाकिस्तान और आईएसआई के बिना यहाँ पे टेररिस्ट कुछ भी नहीं कर पाएँगे Kashmir में। अब जैसे यहाँ पे जूनी को ये सारी जानकारी मिलती है तो वो यहाँ जाके आतंकवादियों को जहाँ से फाइनेंस आती थी, जहाँ पे उनके अखरोट वगैरह सारी चीजें स्टोर की जाती थी, वहाँ पे अटैक करती है और सारी चीजें वहाँ खत्म कर देती है, सब कुछ वहाँ तहस नहस कर देती है। और इसके बाद वो आके यहाँ खावर अली को पकड़ती है क्योंकि उसे अच्छे से पता था कि खावर अली भी इन सब के साथ मिला हुआ है। पहले तो खावर अली कुछ मानना नहीं चाहता, पर बाद में वो एग्री करता है कि इन सब के साथ यहाँ पे अब्दाली नाम का एक आईएसआई एजेंट है जो इन सारी चीजों को कंट्रोल करता है। तो यहाँ खावर अली से सारी खबर लेने के बाद, इन्फॉर्मेशन खावर अली से निकलवाने के बाद और अब्दाली का लोकेशन मिलने पर जूनी जाके यहाँ पे अब्दाली को अरेस्ट कर लेती है। अब अब्दाली उन्हें धमकी देता है कि वो 25 मिनट के अंदर अगर यहाँ से नहीं निकलते हैं तो वो यहाँ से कभी नहीं निकल पाएँगे क्योंकि उनके लोग उसे यहाँ पे चारों तरफ से घेर लेंगे। और जैसा उसने कहा था बिल्कुल वैसा ही हुआ। यहाँ पे कुछ ही देर में जो वहाँ के लोकलाइट्स थे वो चारों तरफ से आके उनकी टीम को घेर लेते हैं। यहाँ पे जूनी और उनकी टीम पूरी तरह से घिर चुकी थी, उन पे पथराव करने लगते हैं, उनकी गाड़ियों पे चढ़ जाते। तब यहाँ पे यश चौहान जो सीआरपीएफ ऑफिसर थे, जो जूनी के फ्रेंड थे, उनके दिमाग में एक आइडिया आता है और वो यहाँ पे अब्दाली को अपने गाड़ी के आगे बाँध देते हैं और बाँध के यहाँ पे सीधा निकल पड़ते हैं क्योंकि उनके लोग यहाँ पे अब्दाली को तो नुकसान नहीं पहुँचा सकते थे। वैसे दोस्तों ये कहानी बिल्कुल रियल है, ये वाली जो कहानी है ये एक असम राइफल्स के मेजर लितुल गोगोई की कहानी है, बिल्कुल रियल कहानी है। उन्होंने एक्चुअली यहाँ पे एक टेररिस्ट को यहाँ पे अपने गाड़ी के आगे बाँध के यहाँ पे वो बच के निकले थे एक जगह से। अब यहाँ पे Kashmir की चीफ मिनिस्टर परवीन और एक्स सीएम जलाल समझ जाते हैं कि उनके हाथों में अभी ज्यादा चीजें बची नहीं है, तो वो डिसीजन लेते हैं कि वो अभी एक साथ आ जाएँगे और अपनी सरकार बना लेंगे। वो सारी मिनिस्ट्रीज भी बांट लेते हैं क्योंकि अभी अगर वो अपनी सरकार बना लेते हैं तो सारी चीजों के कंट्रोल उनके हाथों में वापस आ जाएगा। और वो ऐसा कर सकते उसी के पहले यहाँ पे सेंट्रल की ओर से Kashmir में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाता है और इस राष्ट्रपति शासन की वजह से कोई भी राज्य सरकार Kashmir में अपनी गवर्नमेंट नहीं बना सकती थी और जिस वजह से यहाँ पे परवीन और जलाल को रुकना पड़ता है कुछ टाइम के लिए। अब यहाँ पे क्योंकि अब्दाली Kashmir के जेल में ठीक से नहीं रह रहा था, वो यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा था, तो यहाँ राजेश्वरी जी के ऑर्डर पे जूनी यहाँ पे अब्दाली को लेकर दिल्ली आ जाती है और यहाँ पे जूनी को पता चलता है कि गवर्नमेंट Kashmir में कुछ बहुत बड़ा करने वाली है। मतलब वो समझ जाती है कि शायद यहाँ पे गवर्नमेंट किसी तरह Article 370 को हटाने की कोशिश करेगी। अब ये खबर ऑलरेडी Kashmir में भी पहुँच चुकी थी, Kashmir के लोगों को भी अंदाजा हुआ था, मतलब वो समझे नहीं थे कि Article 370 हटा दिया जाएगा, पर यहाँ Kashmir की लोग भी समझ चुके थे, जो यहाँ पे हिजबुल मुजाहिदीन थे, जो यहाँ पे Kashmir की गवर्नमेंट थी, उनको भी समझ आ गया था कि यहाँ पे इंडिया कुछ ना कुछ बहुत बड़ा यहाँ पे Kashmir में करने वाली है। तो वो भी यहाँ पे अपनी प्लान्स करते हैं, वो भी यहाँ तय करते हैं कि वो Kashmir में कुछ बड़ा करेंगे। और यहाँ चौदह फरवरी 2019 को वो पुलवामा में एक सीआरपीएफ के कॉन्वॉय पे अटैक करते हैं और जहाँ हमारे 40 निर्दोष जवानों की मौत हो जाती है। इस दिन को आज भी हमारे देश में ब्लैक डे के रूप में मनाया जाता है। इनफैक्ट इसके कुछ दिन बाद यहाँ पे इंडियन एयरफोर्स ने बालाकोट में एक एयर स्ट्राइक करके इसका बदला भी ले लिया था, पर यहाँ Kashmir के अंदर जो गद्दार थे उनसे भी बदला लेना बाकी था। अब यहाँ शहीद जवानों में जूनी का दोस्त यश चौहान भी था, तो जूनी का गुस्सा तो कुछ और ही था और उसे किसी भी तरह यहाँ पे Kashmir में उन सभी आतंकवादियों से बदला लेना था। अब ये इंटेलिजेंस सर्विसेज को याकूब शेख के बारे में पता चलता है, जो पुलवामा का एक मेन कॉन्स्पिरेटर था, जिसके मास्टरमाइंड, जिसके प्लान की वजह से ये पुलवामा हुआ था और जो यहाँ पे हिजबुल का एक मेन प्रोपेगेंडा स्पेशलिस्ट था। तो यहाँ पे राजेश्वरी ये सारी जानकारी जूनी को देती है और जूनी यहाँ पे अटैक करता है और अटैक में वो यहाँ पे याकूब को जिंदा पकड़ती है, क्योंकि याकूब का जिंदा पकड़ा जाना जरूरी था ताकि यहाँ पे जूनी को सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। अब यहाँ पे याकूब का इंटरोगेशन करने के बाद जूनी को पता चलता है कि जो लड़का यहाँ पे उस बॉम्ब वाली गाड़ी को लेके उस सीआरपीएफ कॉन्वॉय में जाके टकराया था, वो एक्चुअली जेल में था कुछ टाइम पहले तक और उसे यहाँ पे खावर अली की मदद से जेल से बाहर निकाला गया था। अब जैसे ये सब जूनी को पता चलता है, उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, वो यहाँ खावर अली को जाके पकड़ती है, उसे बहुत सुनाती है और उसे सस्पेंड कर देती है, क्योंकि यहाँ पे खावर अली की गलतियों की वजह से ही यहाँ सीआरपीएफ के इतने सारे जवानों की मौत हुई थी। अब इसके बाद दोस्तों दिखाया जाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और होम मिनिस्टर अमित शाह की एक मीटिंग होती है, जिसमें वो लोग डिस्कस करते हैं कि क्या हमें 370 को हटा देना चाहिए। तो वो दोनों इस बात से तो राजी होते हैं कि 370 हटाना ही बिल्कुल सही होगा, पर उन्हें यहाँ पे अब पता करना था कि 370 को आखिर कैसे हटाया जा सकता है। तो वो यहाँ पे इन सभी चीजों की जानकारी निकालने की जिम्मेदारी देती है राजेश्वरी जी को। अब राजेश्वरी के लिए जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि Article370 को हटाने का राइट सिर्फ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के पास था और यह कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, वो बहुत पहले खत्म हो चुकी थी और अब केंद्र सरकार के पास Article370 को हटाने का कोई भी राइट नहीं है। पर बाद में यहाँ पे राजेश्वरी को पता चलता है कि Article370 के कुछ क्लॉज को यहाँ पे छुपा कर रखा गया है। अब राजेश्वरी जूनी को यह जिम्मेदारी देती है कि वो Kashmir जाके इन सभी क्लॉजेस के बारे में पता करे और इन सभी चीजों को ढूंढे, और जूनी यहाँ Kashmir जाती है और फाइनली उसे यहाँ पे इन सभी क्लॉजेस के बारे में काफी इन्वेस्टिगेट उसे करनी पड़ती है और उसके बाद उसे फाइनली यहाँ पे इन क्लॉजेस के बारे में पता चल जाता है और उसे पता चलता है कि यहाँ पे एक्चुअली Article370 को हटाया जा सकता है। अब यहाँ पे क्योंकि इन सभी क्लॉजेस को केंद्र सरकार से छुपाए गए थे और उन्हें केंद्र सरकार से दूर रखना ही बेहतर था, तो यहाँ पे जैसे ही जूनी या उन सभी चीजों को लेकर लौटने जाती है तो उनपे यहाँ पे काफी खतरनाक अटैक होता है, पर या वो फाइट करके उस अटैक से बच के निकलते हैं। अब जब जूनी ये सारी क्लॉज ला के राजेश्वरी को देती है और राजेश्वरी इन्हें पढ़ती है तो वो समझ जाती है कि Article370 को हटाया तो नहीं जा सकता, पर राष्ट्रपति के पास ये अधिकार है कि वो Article370 को चेंज कर सकते हैं, उसके बहुत सारे पार्ट्स को वो चेंज कर सकते हैं, जिससे वो लगभग Article370 को हटाने के बराबर ही होगा। अब यह सोल्यूशन तो मिल गया था, पर अभी भी 370 को हटवाने के लिए जो बिल पास करवाना ज़रूरी था, उसे लोकसभा और राज्यसभा दोनों से गुजरना पड़ता। अभी लोकसभा में तो वो इस बिल को पास करवा देते, पर राज्यसभा में उनके पास मेजोरिटी नहीं थी। तो इन सबका जिम्मा यहाँ पे प्रधानमंत्री जी अपने होम मिनिस्टर अमित शाह को देते हैं और अमित शाह जी को कहते हैं कि आप किसी भी तरह से जो करना पड़े कीजिए और यहाँ पे Article 370 का ये बिल आपको राज्यसभा से पास करवाना है। अब यह दूसरी तरफ़ Kashmir में भी कर्फ्यू लगा दिया गया था और सभी समझ चुके थे कि पांच और छह अगस्त को कुछ ना कुछ तो बहुत बड़ा होने वाला है। अब यह जूनी भी समझ चुकी थी कि Kashmir के लोग भी यहाँ पे कुछ ना कुछ बड़ा करने का प्लान तो करेंगे। तो यह जूनी क्या करती है कि Kashmir में कॉल सर्विसेज बंद करवा देती है, इंटरनेट भी बंद करवा देती है, उसके पास पूरी पावर थी। तो वो लोग यहाँ पे Kashmir को पूरा कंट्रोल में लेके आते, जो भी करना पॉसिबल था ताकि Kashmir में कोई भी छोटी से छोटी भी प्रॉब्लम ना हो सके, वो यहाँ पे करते और पूरे Kashmir को यहाँ पे हाई अलर्ट पे रखते हैं। अब सबको पता तो था कि पांच और छह तारीख को कुछ ना कुछ बड़ा होने वाला है, पर कोई सोच भी नहीं सकता था कि यहाँ पे 370 को हटाया जाएगा। कुछ को लग रहा था कि यहाँ पे शायद याकूब शेख को उस दिन फांसी दी जाएगी, कुछ को लग रहा था कि शायद पाकिस्तान पे अटैक कर दिया जाएगा, पर Article 370 को इंडिया हटाएगा ये कोई सोच भी नहीं सकता था। केंद्र सरकार का यह प्लान था कि वो एकदम अचानक से यहाँ पे राज्यसभा में इस बिल को पेश करेंगे ताकि कोई कुछ समझने से पहले वो इसे यहाँ पे पास करवा सके। अब यहाँ जो खालिद मुजफ्फर वानी था वो यहाँ पे प्लान करता है कि जो एक्स चीफ मिनिस्टर यहाँ पे जलाल जी है उनपे वो यहाँ पे जाके अटैक करेगा ताकि वो जैसे मर जाए तो उनके मृत्यु के बाद वो यहाँ ये सारा ब्लेम सेंट्रल गवर्नमेंट पे लगा दे और यहाँ पे वो फिर से Kashmir के लोगों को भड़का के पत्थरबाजी वगैरह शुरू करवाए और Kashmir में फिर से वो अस्थिरता लेके आए। तो यहाँ पे वो जाके जलाल पे अटैक कर देते हैं और दूसरी तरफ यहाँ पे राज्यसभा में इस बिल को अमित शाह जी पेश करते हैं और यहाँ पे राज्यसभा में महाबहस शुरू हो जाती है। अब यहाँ वही Kashmir में जब मिस्टर जलाल पे अटैक होता है तो वहाँ जूनी भी पहुंच जाती है, वो उन्हें प्रोटेक्ट करती है। यहाँ पे खालिद मुजफ्फर वानी और जूनी के बीच में बहुत घमासान लड़ाई होती है और फाइनली वो यहाँ पे खालिद मुजफ्फर वानी को मार देती है और मिस्टर जलाल को प्रोटेक्ट कर लेती है। और यहाँ जहाँ Kashmir में ये सब चल रहा था वही यहाँ पे राज्यसभा में ऑपोजिशन इस बिल के बिल्कुल खिलाफ थी, वो यहाँ अमित शाह जी के पूरी तरह खिलाफ चली जाती है और अमित शाह जी भी यहाँ पे पूरी तरह से बहस में लग जाते हैं, वो यहाँ किसी भी तरह इस बिल को पास करवाने वाले थे और फाइनली उनके पास यहाँ पे एक ही ऑप्शन बचता है। उनके पास यहाँ पे एक ही रास्ता वोटिंग का बचा था, तो वो यहाँ फाइनली वोटिंग करवाते हैं और यहाँ पे एक सौ सत्तासी लोगों की वोटिंग होती है जिसमें से यहाँ पे 125 वोट अमित शाह जी को मिलती है, जिसका मतलब था कि यहाँ पे 125 लोग चाहते हैं कि Article 370 हट जाए, जिस वजह से यहाँ पे राज्यसभा में भी उनको मेजोरिटी मिल जाती है अमित शाह जी की मेहनत की वजह से और यहाँ पे फाइनली Article 370 को हटा दिया जाता है। तो दोस्तों फिल्म की कहानी यही तक थी और इन्होंने Article 370 के abrogation को यहाँ पे एक सिनेमैटिक तरीके से दिखाया पर काफी अच्छे से दिखाया है। मतलब उन्होंने कुछ यहाँ पे जो रियल लाइफ इंसिडेंट्स थे उनको बहुत अच्छे से कॉपी किया है, जैसे मैंने मेजर लितुल गोगोई वाले इंसिडेंट को बताया आपको, इसके बाद बुरहान वानी वगैरह ये सब तो रियल कैरेक्टर्स रहे, इन सबको मारा भी गया था यहाँ पे Kashmir में, तो काफी अच्छे से इन सब चीजों को दिखाया गया। बुरहान वानी एक बहुत ही खतरनाक आतंकवादी था, उसका बड़ा भाई भी एक बहुत खतरनाक आतंकवादी था, इन सभी को यहाँ पे इंडियन आर्मी ने बहुत अच्छे से सबक सिखाया था, इन सबको यहाँ पे उनके सो कॉल्ड जन्नत में भेजा था। तो बहुत कमाल का काम यहाँ पे इंडियन आर्मी ने किया था। जो कहानी आपने अभी तक देखी ये लगभग लगभग पूरी तरह से ही सच है। हाँ, कुछ यहाँ पे सिनेमैटिक टर्न्स लिए गए हैं, पर फिर भी दोस्तों आप Article 370 का abrogation को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। और इस साल की दोस्तों अब तक ये one of the best film है, तो आप लोग जरूर इस फिल्म को चेकआउट करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अभी तक अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ठीक है दोस्तों, मिलेंगे आपसे किसी और दिन किसी और नए कॉन्टेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद एंड जय श्री राम।